एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel academic excellence in school में। इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम class ninth science chapter 1 Matter in Our Surroundings के बारे में पढ़ेंगे। सो, Matter किसे कहते हैं? Matter any substance which have mass and occupy space is called matter, such as cloud, pen, pencil and air. So cloud जो है, पेन है, पेंसिल है, एयर है, ये सभी एक मैटर हैं क्योंकि इनके पास अपना खुद का मास होता है और अपना ये जगह घेरती हैं। जैसे बैलून्स होते हैं, बैलून के अंदर एयर होती है और वो अपना जगह घेरती हैं, इसलिए उनका साइज़ बड़ा और छोटा होता है। लेकिन लव, हेट, एंगर ये मैटर नहीं है, ये इमोशंस हैं। So physical nature of matter के बारे में पढ़ते हैं। Matter is made up of particles. Matter जो है, जैसे ये एक मैटर है, ये छोटे छोटे पार्टिकल्स से जुड़ के बना हुआ है और इन particles of matter are very small. Smallest particle of matter is called atom. जो एटम जो है वो बहुत सारे एटम्स को मिला के एक मैटर बन रहा है, जिसे हम कहते हैं इंडिस्ट्रक्टिबल। इंडिस्ट्रक्टिबल का मतलब है इसको, इस एटम को हम फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते। ये इतना छोटा हो जाता है कि इसको हम आधा आधा ब्रेक नहीं कर सकते। Matter is made up of particles के बारे में समझते हैं कि मैटर किस तरीके से पार्टिकल्स हैं। सो, हमने यहाँ पे एक बीकर ले रखा है जिसके अंदर पानी है, इसके अंदर हमने सॉल्ट ऐड किया है। यहाँ पे सॉल्ट ऐड करने के बाद हमने इस ग्लास रॉड से इसको मूव किया है। हम देखेंगे कि जब हम सॉल्ट ऐड करते हैं तो सॉल्ट के पार्टिकल हमें दिखते हैं और वाटर हमें अलग दिखता है। लेकिन जब ये स्टर किया जाएगा ग्लास रॉड की सहायता से, सो पार्टिकल, सो फिर पार्टिकल्स ऑफ सॉल्ट हमें दिखेंगे नहीं। इसका मतलब ये है कि दोनों ही मैटर, चाहे वो वाटर हो चाहे वो सॉल्ट हो, वो पार्टिकल्स के बने हैं, लेकिन पार्टिकल्स जो है हमें वो बाद में घुलने के बाद नहीं दिख रहे। यानी particles of salt dissolve in water और move in between the particles of water. Next है particles of matter are very small. So particles of matter इतने ज़्यादा स्मॉल हैं कि वो हमें दिख नहीं रहे हैं। इसको समझने के लिए एक एक्टिविटी समझते हैं। यहाँ पे हमारे पास 100 एम एल एक बीकर है जिसके अंदर 100 एम एल वाटर है। इसके अंदर हमने यहाँ पे कलर ऐड किया है और ऐसे चार बीकर रेडी किए हैं ए बी सी डी, जिसके अंदर कलर हमने ए में ऐड किया है, बी सी डी में ऐड नहीं किया है। लेकिन ए में से 10 मिलीलीटर टेस्ट ट्यूब से निकाल के हम बी में डाल रहे हैं, बी से फिर 10 मिलीलीटर निकाल के सी में डाल रहे हैं और सी से फिर 10 मिलीलीटर निकाल के डी में डाल रहे हैं। अगर कोई बच्चा हमारे पास आता है और हम इस ए वाले बीकर से उसके वाइट क्लोथ के ऊपर उसको शेड करते हैं, छिड़कते हैं, फिर बी वाले साइड से दूसरे बच्चे के ऊपर छिड़कते हैं, फिर सी वाले बीकर से तीसरे बच्चे के ऊपर छिड़कते हैं और डी वाले बीकर से चौथे बच्चे के ऊपर छिड़कते हैं, तो हम उनके वाइट क्लोथ के ऊपर एक कलर का डिफरेंस देखेंगे। हमें देखेंगे कि सैंपल ए से जिस बच्चे के ऊपर स्प्रिंकल किया गया है वो डार्क रेड कलर आएगा और सैंपल डी से जिस बच्चे के ऊपर स्प्रिंकल किया गया है वो फेडेड रेड कलर आएगा। इसका अर्थ ये है, हम ये समझ सकते हैं कि सैंपल ए में भी कलर के पार्टिकल्स हैं, सैंपल डी में भी कलर के पार्टिकल्स हैं, लेकिन डी का जो सैंपल है उसमें रेड कलर कम दिख रहा है और ए में रेड कलर ज़्यादा दिख रहा है। यानी पार्टिकल्स ऑफ Matter इतने ज़्यादा स्मॉल हैं कि हम उनको इतनी आसानी से काउंट नहीं कर सकते, देख नहीं सकते, लेकिन हम ये अनुभव कर सकते हैं कि यहाँ पे पार्टिकल्स ऑफ Matter हैं। यानी रेड कलर ए में भी है, डी में भी है, बट ए में ज़्यादा है और डी में ज़्यादा है, इसके लिए हमने ये एक्सपेरिमेंट किया था। सो पैटर्न ऑफ कलर को देखा जाए तो इस सैंपल में डी में पैटर्न ऑफ कलर, डी में सबसे कम कलर होगा, सी में उससे ज़्यादा, डी में उससे ज़्यादा, फिर ए में सबसे ज़्यादा कलर देखने को मिलेगा। Characteristics of particles of matter, matter के पार्टिकल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ते हैं। सो, पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है particles of matter have space between them. जितने भी पार्टिकल्स होते हैं Matter के, उनके बीच में स्पेस होता है। और इसको समझने के लिए हम दोबारा से वो एक्टिविटी देखते हैं कि हमने एक बीकर पानी लिया, उसमें एक चम्मच सॉल्ट डाला, फिर ग्लास रॉड से उसको अच्छे से घुमाया। सो ग्लास रॉड से जब हम अच्छे से घुमाते हैं तो वाटर के पार्टिकल्स और सॉल्ट के पार्टिकल्स आपस में घुल जाते हैं। ये क्यों घुल जाते हैं? क्योंकि वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है उसके अंदर सॉल्ट के पार्टिकल्स पहुंच जाते हैं। तो so particles of salt dissolve in water और move in between the particles of water. So we can say that particles of matter have space between them. Next है particles of matter are continuously moving. जो भी पार्टिकल्स हैं किसी भी Matter के वो मूव करते रहते हैं। इसको समझने के लिए हमने एक ग्लास लिया है जो अनडिस्टर्ब वाटर ग्लास है, मतलब एक ग्लास लिया है जिसको हमने डिस्टर्ब नहीं किया है और डिस्टर्ब नहीं करने के बाद हमने उसको ड्रॉपर से एक एक बूंद कलर डाला है। जैसे जैसे हम कलर डालेंगे वो कलर पानी में जाएगा और पानी में वो घुलना शुरू कर देगा। हमें समझ रहे हैं कि पानी को डिस्टर्ब नहीं किया है फिर भी वो कलर लगातार पानी के अंदर जाने पे घूम घूम रहा है, यानी वो घुल रहा है। तो इसका अर्थ क्या समझ सकते हैं, अगर पानी स्टिल्ड है यानी पार्टिकल्स के ऑफ वाटर जो हैं वो रुके हुए हैं तो कलर नहीं घुलना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। इसलिए हम कहते हैं particles of matter are continuously moving, undisturbed water particles are continuously moving, that is why colour get mixed. Next है particle of matter attract each other. इसको समझने के लिए भी हम एक, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। ये हैमर है और आयरन नेल है। हैमर से हम आयरन नेल के ऊपर हिट कर रहे हैं, आयरन नेल ब्रेक नहीं हो रही है और वो पिचक रही है, पिचकती जा रही है, पिचकती जा रही है। काफ़ी समय के बाद वो जाके ब्रेक होती है। ऐसा क्यों होता है? ये हमारे पास एक वाटर टैप है जहाँ से पानी आ रहा है और बीच में हमने फिंगर लगा दिया। जैसे ही हमने फिंगर लगाया, पानी की जो धार थी वो जो एक बराबर आ रही थी वो फिंगर से टकराने के बाद फैल गई और फिर फिंगर से फैलने के बाद नीचे जाके वो वाटर दोबारा से आपस में चिपक गया, यानी पानी की जो धार जो शुरू में थी वैसे ही दोबारा बन गई। ऐसा क्यों होता है? ये ऐसा इसलिए होता है कि पार्टिकल्स ऑफ Matter, यहाँ पे आयरन के जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में अट्रैक्ट कर रहे हैं, इसलिए जब हम हैमर से हिट कर रहे हैं लगातार तो भी वो पार्टिकल्स में जगह नहीं बन रही और वो टूट नहीं रहे। लेकिन यहाँ पे वाटर के जो पार्टिकल्स हैं जब हम फिंगर रख रहे हैं तो वो टूट तो रहे हैं लेकिन फिर बाद में आके आपस में जुड़ जा रहे हैं। तो इससे हमें समझ सकते हैं कि particles of matter attract each other. कोई भी पार्ट, कोई भी Matter है उसके पार्टिकल्स आपस में एक दूसरे से अट्रैक्ट करते हैं और जो अट्रैक्शन की जो फेस है वो गैस में सबसे कम होती है, गैस के पार्टिकल्स के बीच में अट्रैक्शन सबसे कम होता है, लिक्विड में अट्रैक्शन उससे ज़्यादा होता है और सॉलिड में अट्रैक्शन उससे ज़्यादा होता है। सो, अब आप ये कमेंट में लिख के दीजिए कि गैस के पार्टिकल यानी गैस का जो Matter है उसको ब्रेक करना आसान है या लिक्विड के Matter को ब्रेक करना आसान है या सॉलिड के Matter को, जैसे आयरन है इसको ब्रेक करना आसान है। अब हम समझते हैं स्टेट्स ऑफ Matter के बारे में। सो, हमारे पास तीन स्टेट्स हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड स्टेट को अगर हम जूम करके देखें तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, लिक्विड कुछ इस तरीके से दिख रहा है और गैस कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो सॉलिड का अपना डेफिनेट शेप होता है और volume होता है, अपने शेप चेंज नहीं करते, अपना इनका लेंथ ब्रेथ हाइट होती है। Liquid no definite shape but definite volume. Liquid एक लीटर लिक्विड अगर हम लेते हैं किसी ग्लास के अंदर तो वो ग्लास की शेप ले लेता है, अगर हम पतीले में लेते हैं तो पतीले की शेप ले लेता है, और अगर हम किसी कंटेनर में लेते हैं तो वो कंटेनर की शेप ले लेता है। यानी इसका अपना कोई शेप नहीं होता बट volume सेम होता है। Neither definite shape nor volume. Gases का अपना कोई शेप भी नहीं होता और अपना कोई volume भी नहीं होता। जैसे 18 केजी गैस सिलेंडर में आती है, उसके अंदर हम 5 केजी गैस भी रख सकते हैं और 18 केजी गैस भी रख सकते हैं, और अगर ज़रूरत पड़े तो 19 केजी भी रख सकते हैं। यानी इनका शेप भी चेंज, शेप भी डेफिनेट नहीं होता और volume भी डेफिनेट नहीं होता। हैव रिजिडिटी, रिजिडिटी का मतलब ठोसपन होता है सॉलिड के अंदर। यहाँ पे रिजिडिटी नहीं होती, फ्लूइडिटी होती है, मतलब पानी की तरह होते हैं, और यहाँ पे फ्लूइडिटी यहाँ भी होती है, मतलब ज़्यादा मात्रा में होती है। इनकम्प्रेसिबिलिटी मतलब सॉलिड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते, यहाँ पे लो इनकम्प्रेसिबल मतलब थोड़ा बहुत कंप्रेस कर सकते हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंप्रेस कर सकते हैं। और एक चीज़ और आपको देखने की ज़रूरत है कि यहाँ पे जो सॉलिड के पार्टिकल्स हैं इनके बीच में जो स्पेस है वो काफ़ी कम है, और यहाँ पे जो लिक्विड के पार्टिकल्स हैं इनके बीच की स्पेस ज़्यादा है, और गैसेस में जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे थोड़ी स्पेस है, यहाँ पे ज़्यादा स्पेस है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस आपको देखने को मिल रही है। So thanks for watching video. Do like, share, comment and subscribe the channel for further learning. Next video के अंदर मैं आपके लिए ला रहा हूँ इसके आगे का कंटेंट, जिसके अंदर हम समझेंगे कि Matter एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कैसे चेंज होता है। Thank you, thanks for watching.